तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों इस शहर का जन्म करीब 8 साल पहले हुआ, यानी 2016 के अंदर। तब दोस्तों इस शहर पर राज हुआ करता था बड़े ही शक्तिशाली जीवों का, जिनके अंदर एक सबसे खतरनाक जीव था, उसका नाम था siren head, जो इस शहर के सबसे शक्तिशाली जीवों में से एक था। दोस्तों कई बार तो siren head आपस में ही लड़ते थे, यानी अपने एरिया की रक्षा के लिए बड़े बड़े siren head छोटे siren head को मार डालते थे और उसके एरिया पर कब्जा कर लेते थे। लेकिन दोस्तों बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती है। इस शहर के अंदर siren head ही नहीं, Hulk जैसे बड़े बड़े योद्धाओं का भी जन्म हुआ और वो भी अपने एरिया की रक्षा के लिए किसी को भी मार डालते थे। यानी भाई Hulk भी काफ़ी ज़्यादा गुस्से के अंदर रहता था। और इन सब के बीच में हमारे superhero का भी जन्म हुआ, जिसके पास में शक्तियाँ तो थी लेकिन इनसे ज़्यादा शक्तियाँ नहीं थी। यानी भाई superhero काफ़ी कमज़ोर था उनके सामने, और superhero उन सभी बड़े बड़े सायरन हेडों से बचने के लिए अक्सर इस बोट पर ही रहा करता था। ये बाहर तो जाता था लेकिन छुप छुप कर जाता था, क्योंकि यार उन सभी को पता लग जाता ना कि superhero यहाँ पे रहता है तो इसकी जान को भी खतरा हो सकता है। भाई उनसे पंगा लेना यानी अपनी मौत को दावत देना। हमारे superhero के पास में भी बहुत सारी शक्तियाँ थी लेकिन यार उनसे बहुत ही कम थी, इससे तो एक दीवार तक नहीं टूटती थी। लेकिन जब siren head चिल्लाता था ना तो पूरी बिल्डिंग ही नीचे गिर जाती थी। अब आप लोग तो समझ सकते हो ना कि यार उनके पास में कितनी सारी पावर थी। अगर superhero को कहीं पर भी जाना होता था ना तो ये पानी के अंदर छिप छिप के जाया करता था, क्योंकि पानी के बाहर निकलते तो वो बड़े बड़े दरिंदे इसको मार डालते। यानी भाई पलक झपकते ही superhero का काम तमाम कर देते। यार इसको कितनी सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता था। लेकिन ये पता है क्यों जाता था? ये ज़ॉम्बी वगैरह और छोटे मोटे मॉन्स्टरों को मारने के लिए जाता था। लेकिन सबसे भयानक जो राक्षस था वो तो हमारा म्यूटेंट ही था भाई। अभी तो फिर भी वो लोगों को नहीं मारता है, लेकिन पहले भाई इनकी टाइम पे वो भाई किसी को भी नहीं छोड़ता था। यानी वो अपने आप को पता है क्या समझता था? ऑल फादर गॉड, यानी वो भगवान समझता था भाई। जो भी इसकी गुफा के अंदर जाता था वो कभी लौट कर वापस नहीं आता था, क्योंकि म्यूटेंट उसकी छाती फाड़कर उसका पूरा का पूरा खून पी जाता था। भाई ये काफ़ी गंदा था उस टाइम पे, बोले तो अपने आप को गॉड समझता था, भगवान। इस म्यूटेंट की गुफा के अंदर आने से तो siren head भी कतराते थे भाई, उनको भी बहुत ही ज़्यादा डर लगता था हमारे म्यूटेंट से। दोस्तों म्यूटेंट के पास में ये वाली पावर ही नहीं भाई, ये आइस गॉड भी बन सकता था। यानी इसके दो रूप थे और दोनों ही रूप काफ़ी ज़्यादा खतरनाक थे। यानी भाई ना तो इसका आग कुछ बिगाड़ पाती थी और ना ही पानी और ना ही बर्फ। भाई ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक था और इसी कारण यार लोग इससे बहुत ही ज़्यादा डरते थे। यानी जितने भी siren head, Hulk वगैरह जो भी थे ना, वो सब लोग डरते थे। और अभी हमारा म्यूटेंट बनने वाला है, उसको क्या बोलते हैं भाई? Ice god. ये देखो भाई इसके पास में ये भी पावर थी आइस गॉड वाली। ये कभी बर्फ बनता था तो कभी उबलती हुई ज्वालामुखी। और अभी दोस्तों अब आपकी बारी है इस वीडियो को लाइक करने की और चैनल को सब्सक्राइब करने की, यानी हमारी वीडियो आगे भी देखने के लिए आपका सब्सक्राइब करना बहुत ही ज़रूरी है, इसलिए सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। वैसे आप लोगों को इसका कौन सा रूप ज़्यादा पसंद आया? एक तो है लावा गॉड और एक यह है बर्फ वाला गॉड, यानी इसको बोलेंगे हम लोग आइस गॉड। कमेंट में ज़रूर बताना भाई कि आप लोगों को इन दोनों में से कौन सा रूप ज़्यादा पसंद आया। वैसे ताकतवर तो दोनों ही है, लेकिन फुर्तीला मेरे को ये आइस गॉड लग रहा है। दोस्तों म्यूटेंट आग और पानी का देवता तो बन चुका था, लेकिन इसको ऑल फादर गॉड बनना था, यानी पर्वतों का देवता भी तो बनना था ना, इसलिए ये पर्वत का देवता भी बन गया। और आखिरकार ये पता है क्या बन गया? एक पत्थर से बना हुआ एक पावरफुल इंसान। दोस्तों इस प्रकार हमारा म्यूटेंट 3 गॉड तो बन चुका है, यानी एक तो पर्वत का देवता, एक आइस गॉड और एक लावा गॉड। लेकिन दोस्तों ये सब लोग जितने भी siren head और हमारा Hulk वगैरह जो भी थे ना, वो एक शराब के कारण लुप्त हो चुके हैं, यानी भूतकाल के अंदर चले गए हैं। लेकिन दोस्तों अभी पता है क्या होने वाला है? 8 साल के बाद में उनका शराब का असर कम हो रहा है और वो जितने भी मॉन्स्टर, जितने भी दरिंदे थे ना, वो वापस हमारे वॉच टाउन में आने वाले हैं। और इतने सालों बाद में एक बार फिर से हमारे वॉच टाउन शहर की गलियों में siren head जैसे दरिंदों का राज होगा। लेकिन दोस्तों यार हम लोग उनको ऐसे ही कब्जा थोड़ी करने देंगे। मैं मानता हूँ कि यार वो काफ़ी दिनों बाद में आ रहे हैं, लेकिन हम लोग भी उनसे लड़ेंगे। हमारे पास में भी आर्मी है, फोर्स है। दोस्तों उनका शराब जैसे ही मुक्त होगा वो सब लोग वापस से वॉच टाउन में आ जाएंगे और उनका गुस्सा तो बिल्कुल सातवें आसमान पर रहने वाला है। और मेरे को लगता है कि वो सब लोग मिलकर हमारी बिल्डिंग्स और हमारे जितने भी लोग हैं ना, उन सबको मार डालेंगे। अरे Hulk दादा भाई तुम तो समझो, तुम तो एवेंजर्स हो और एवेंजर्स का काम है लोगों की रक्षा करना, ना कि उनको मारना। दोस्तों अभी मेरे को पता नहीं कि यार मैं Hulk दादा को कैसे समझा पाऊंगा, क्योंकि Hulk दादा को समझाना काफ़ी मुश्किल भी है ना। अगर वो हमारी टीम में हो गए ना तो समझो भाई siren head तो गया काम से। वैसे भी siren head Hulk से बहुत डरता है, क्योंकि Hulk ने बहुत सायरन हेडों की कब्र खोद डाली है। यानी ये एक्स दिख रहा है ना आपको, इसके नीचे बहुत सारे सायरन हेडों को मारकर दफनाया गया है। दोस्तों वो सब लोग आने वाले हैं और बहुत ही जल्द आने वाले हैं और हमने तो कुछ भी तैयारियां भी नहीं की यार। हमारे पास में आर्मी और पुलिस वाले जरूर है, लेकिन वो उनके सामने बिल्कुल एकदम चीटिया है भाई, चीटिया। हमें Hulk दादा को हमारी तरफ करना ही पड़ेगा। क्यों भाई टिप्सन भाई, आपके पास में कोई उपाय है? क्योंकि वो सब लोग वापस आ रहे हैं। पुलिस वाले भैया आप भी भाई पूरी फोर्स को बुला लो, क्योंकि अभी टाइम नहीं है।
तुम चिंता मत करो rope hero, उन सभी दरिंदों को आने दो, मैंने पूरी तैयारियां कर ली है।
अरे अरे रुको तो सही यार, तुम्हें पता भी है क्या वो कब आ रहे हैं?
ये तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन वो जैसे ही आएंगे हम सब लोग उनको पकड़कर जेल के अंदर डाल देंगे rope hero. और तुम हो ना हमारे साथ में, तुम बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो rope hero. अभी तो मैं जाता हूँ, लेट हो रहा हूँ।
ठीक है, और अपने रोबोट्स को तो जरूर बुलाना। तो दोस्तों यार अभी हमारे साथ में पुलिस वाले हैं और म्यूटेंट भी तो है भाई।
तो दोस्तों यार इसके नेक्स्ट पार्ट में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है क्योंकि हम लोग उनसे भिड़ेंगे। वैसे अभी तक तो वो लोग नहीं आए हैं और हमने पूरी तैयारियां कर ली है, यानी जितने भी पुलिस वाले थे वो सब आ चुके हैं और अभी भी भाई दूर दूर से आ रहे हैं। ये देखो भाई ये भी अभी आया है। भाई गाड़ी को इधर नहीं सामने खड़ा करना है, एकदम सेना की तरह लगनी चाहिए। और ये लड़की क्या बोल रही है, रुको रुको नीचे आता हूँ मैं, क्या बोल रही हो?
rope hero हम सब लोग इस शहर को छोड़ के जा रहे हैं क्योंकि तुम सब लोग यहाँ पे मरने वाले हो।
अरे भाई ऐसे कैसे मरने वाले हम सब लोग, यानी भाई हमारे पास में भी पावर है, उनको आने तो दो भाई, एक बार आ जाए फिर उसके बाद में पता चलेगा कि हम लोग पावरफुल है या फिर वो लोग पावरफुल है। क्यों भाई टिप्सन भाई? देखो टिप्सन भाई भी बहुत ज़्यादा बिजी है, ये अपने दोस्तों को कॉल करके बुला रहा है क्योंकि इसके दोस्त कोई इंसान थोड़ी है, सारे के सारे भाई रोबोट्स है। अभी रोबोट्स भी आने वाले हैं। यह देखो भाई पुलिस वालों का रोबोट्स तो आ चुका है, इसके ऊपर बैठेंगे और इसके अंदर धुआं निकल रहा है क्या? अरे भाई मुझे ही गिरा दिया। अभी रुक, तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। दोस्तों यार मैं इसके अंदर तो नहीं बैठ सकता लेकिन इसके ऊपर तो खड़ा ही हो सकता हूँ ना। और आप लोग यार इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके नेक्स्ट पार्ट में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है, इसलिए भाई सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।